दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc second year third semester botany का यूनिट थर्ड से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट family Apocynaceae. तो आज के इस वीडियो में हम Apocynaceae से जुड़े हुए इसके क्लासिफिकेशन, इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, फ्लोरल कैरेक्टर्स, साथ ही साथ फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम को डिस्कस करेंगे। तो यदि हम बात करें Apocynaceae की, तो Apocynaceae को हम डॉग बैन फैमिली के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसके कुछ जो टैक्सा हैं इनका यूज़ डॉग पॉइजन के रूप में किया जाता है, इसलिए इस फैमिली का नाम डॉग बैन फैमिली भी पड़ा। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Apocynaceae के क्लासिफिकेशन की। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इसका क्लास होगा डाइकॉटिलिडनी, और डाइकॉटिलिडनी में जो वेनेशन होती है लीफ की वो होती है रेटिकुलेट, फ्लावर जो होते हैं वो पेंटामेरस होते हैं। वहीं हम बात करें सब क्लास, तो इसका सब क्लास है गैमोपेटलस, यानी कि पेटल फ्यूज़ होंगे। सीरीज़ है बाइकार्पिलेटी, यानी कि इनमें जो कार्पेल होंगे वो टू होंगे और ओवरी जो होगी वो सुपीरियर होगी। वहीं हम बात करें ऑर्डर की, तो ऑर्डर होगा जेंटिनेल्स। इसमें जो लीफ होते हैं वो अपोजिट होते हैं, फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक होता है और स्टेमेन एपीपेटलस होते हैं। वही बात करें हम फैमिली की, तो फैमिली होगी Apocynaceae. तो Apocynaceae में जो इन्फ्लोरेसेंस होते हैं वो साइमोज होते हैं, स्टेमेन गाइनेंड्रस होता है, ओवरी टू होते हैं, लेकिन ये आपस में स्टाइल के द्वारा जुड़े होते हैं। और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है कि Apocynaceae family में मिल्की लेटेक्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि इसमें दूध नुमा संरचना स्रावित होती है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Apocynaceae के वेजिटेटिव कैरेक्टर की, यानी कि इसके हैबिट, स्टेम, रूट, लीफ, इनमें जो पैटर्न होगा वो कैसा होगा इसके बारे में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं हैबिट की। तो Apocynaceae में जो प्लांट होते हैं वो हर्ब, श्रब, ट्री और क्लाइंबर, इन सभी रूपों में देखने को मिलते हैं। तो हर्ब, श्रब, ट्री, क्लाइंबर ये सभी क्या होते हैं, तो हैबिट से रिलेटेड मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है जो कि टर्मिनोलॉजी के सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा, जिस पे मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। अगला वेजिटेटिव कैरेक्टर है स्टेम। तो Apocynaceae में स्टेम पर आपको स्पाइंस यानी कि कांटे देखने को मिलते हैं, जैसे कि कैरेसिया। वहीं बात करें हम एडेनियम की, तो इनके लीफ और स्टेम ये दोनों सकुलेंट होते हैं, यानी कि गूदेदार, जैसे कि नागफनी में होता है, कुछ उस तरह के होते हैं। इनमें जो वस्कुलर बंडल होते हैं उनके स्टेम में वो होते हैं बाइकोलेटरल टाइप। तो बाइकोलेटरल टाइप का वस्कुलर बंडल क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। तो यदि हम बात करें बाइकोलेटरल वस्कुलर बंडल की, तो ये आपको डाइकॉट स्टेम में ही देखने को मिलते हैं।
इसके अलावा ये फैसिकुलर कैम्बियम के कारण कंजॉइंट और ओपन टाइप के होते हैं। तो बाइकोलेटरल वस्कुलर बंडल में होता क्या है कि फ्लोएम के दो पैचेस बाहर और अंदर, उसी तरह कैम्बियम की दो स्ट्रिप पाई जाती है बाहर और अंदर, और सेंटर में जाइलम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप बाइकोलेटरल वस्कुलर बंडल देख सकते हैं। देखेंगे कि यहाँ पर बाहर की ओर और अंदर की ओर फ्लोएम है, बीच में आप देखेंगे बाहर और अंदर की ओर कैम्बियम है और सबसे बीच में जाइलम है। तो इस तरह का अगर वस्कुलर बंडल होता है तो उसे हम बोलते हैं बाइकोलेटरल वस्कुलर बंडल। इसके बाद स्टेम में जो लास्ट कैरेक्टर है, presence of milky latex in stem and leaves, it is the characteristic feature of this family. तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो Apocynaceae family है इसके पत्तियों में या फिर स्टेम में आप देखेंगे मिल्की लेटेक्स पाए जाते हैं, यानी कि अगर आप पत्तियों को तोड़ते हैं या फिर स्टेम पर कोई घाव करते हैं तो इसमें आपको दूधनुमा संरचना देखने को मिलता है। चलते हैं थर्ड वेजिटेटिव कैरेक्टर की ओर, जो कि है लीफ। तो इनमें जो पत्तियां होती हैं वो अपोजिट डेसिकेट होती हैं, लेकिन थेवेटिया में जो लीफ होता है वो अल्टरनेट होता है और स्कैटर्ड टाइप का पाया जाता है प्लूमेरिया में। वर्ल्ड यानी कि घेरेदार होता है राउल्फिया में। और Apocynaceae में पाए जाने वाली जो पत्तियां होती हैं वो सिंपल, इंटायर और मोस्टली स्टिपुलेट होती है, यानी कि इनमें स्टिपुल देखने को नहीं मिलता। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक की। तो फ्लोरल कैरेक्टर में सबसे पहले हम बात करेंगे इनफ्लोरेसेंस की और देखेंगे कि इनमें किस तरह के इनफ्लोरेसेंस पाए जाते हैं। तो Apocynaceae में जो फ्लावर का अरेंजमेंट होता है वो होता है एक्सिलरी साइमोज या फिर टर्मिनल साइमोज या फिर पैनिकल्ड इन्फ्लोरेसेंस देखने को मिलता है। बहुत ही रेयरली आपको सोलेटरी इन्फ्लोरेसेंस देखने को मिलता है Apocynaceae में। तो सोलेटरी इन्फ्लोरेसेंस देखने को मिलता है विनका और कैथेरेंथस में। तो साइमोज इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है? इस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस में इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस के टर्मिनल पर फ्लावर बड बनने के कारण यहाँ पर जो ग्रोथ होती है वो रुक जाती है। तो अगर आपको इन्फ्लोरेसेंस के बारे में जानना है, इन्फ्लोरेसेंस के टाइप के बारे में जानना है, तो इस टॉपिक से रिलेटेड मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देख लीजिए, तब आपको साइमोज, रेसिमोज या फिर जितने भी तरह के इन्फ्लोरेसेंस हैं वो अच्छे से समझ में आएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लावर की। तो Apocynaceae में जो फ्लावर होते हैं वो ब्रैक्टिएट होते हैं, यानी कि इनमें ब्रैकेट पाए जाते हैं, ब्रैक्टियोलेट होते हैं, परफेक्ट होते हैं, यानी कि इनमें सभी फ्लावर के part calyx, corolla, androecium, gynoecium ये सभी पाए जाते हैं। ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यानी कि मेल और फीमेल एक ही पर होते हैं। एक्टिनोमार्फिक होते हैं, यानी कि इसे किसी भी एंगल से काटे तो वो इक्वल पार्ट में डिवाइड होते हैं। पेंटामेरस होते हैं, यानी कि कैलिक्स कोरोला की संख्या पाँच हो सकती है। हाइपोगाइनस होते हैं, मीन्स जो ओवरी होती है वो सुपीरियर होती है। इसमें एक एक्सेप्शन है, यानी कि एक अपवाद है, एपीगाइनम। एपीगाइनम में आपको एपीगाइनस टाइप का ओवरी देखने को मिलता है, यानी कि इंफीरियर ओवरी देखने को मिलता है। तो इसमें बात आई है ब्रैक्टिएट की। तो जब फ्लावर के पेडिसिल या फिर फ्लावर के बेस पर लीफ लाइक अपेंडेजेस दिखाई देता है तो उसे हम बोलते हैं ब्रैकेट, और ऐसे फ्लावर को हम बोलते हैं ब्रैक्टिएट। और जो ब्रैक्टिएट फ्लावर होते हैं उन्हें फ्लोरल फार्मूले में कैपिटल बी और स्मॉल are से रिप्रेजेंट किया जाता है। और आपको बता दें कि जब फ्लावर के पेडिसिल पर minute green leaf like structure पाया जाता है तो ऐसे फ्लावर को ब्रैक्टियोलेट फ्लावर कहते हैं। और इसे जब हम फ्लोरल फार्मूले में लिखते हैं तो इसे फ्लोरल फार्मूले में स्मॉल बी, स्मॉल are और स्मॉल एल, इन तीनों को मिलाकर एक साथ लिखते हैं। वहीं हम बात करें हर्माफ्रोडाइट की, तो ऐसे फ्लावर जिसमें कि मेल पार्ट यानी कि एंड्रोसियम और फीमेल पार्ट यानी कि गाइनीशियम दोनों ही मौजूद होते हैं, तो ऐसे फ्लावर को हम बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट। और हर्माफ्रोडाइट फ्लावर को हम फ्लोरल फार्मूले में सर्किल के ऊपर एरो, ठीक है, और नीचे की ओर प्लस साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसमें जो सर्किल के ऊपर एरो है यह रिप्रेजेंट करता है मेल पार्ट एंड्रोसियम को, ठीक है, और जो सर्किल के नीचे प्लस है यह रिप्रेजेंट करता है फीमेल पार्ट गाइनीशियम को। अब बात करते हैं हाइपोगाइनस फ्लावर की। तो इसमें होता है क्या है कि जो थैलेमस होता है वो कोनिकल शेप का हो जाता है, जिसकी वजह से जो ओवरी होती है वह ऊपर की ओर होती है, और फ्लावर के जो अदर पार्ट हैं यानी कि कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, ये सभी ओवरी के नीचे पाए जाते हैं। तो इस तरह के जो संरचना होती है यानी कि इस तरह का जो फ्लावर होता है उसे हम बोलते हैं हाइपोगाइनस। तो आप देख सकते हैं कैलिक्स, कोरोला और एंड्रोसियम ये तीनों ही ओवरी के नीचे हैं। तो जब कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम तीनों ही ओवरी के नीचे आते हैं तो उसे हम हाइपोगाइनस फ्लावर कहते हैं। और इस तरह के फ्लावर में जो ओवरी होता है वो सुपीरियर होता है। सुपीरियर इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सभी फ्लोरल पार्ट में ऊपर की ओर है। और जब हम फ्लोरल फार्मूला लिखते हैं तो फ्लोरल फार्मूले में सुपीरियर ओवरी या फिर कह सकते हैं हाइपोगाइनस को हम कैपिटल जी के नीचे अंडरलाइन के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। तो आइए चलते हैं फ्लावर के पहले पार्ट की ओर यानी कि कैलिक्स। तो इनमें जो यूनिट सेपल होती है वो होती है फाइव, पॉलीसेपलस होती है, यानी कि जितने भी सेपल होते हैं वे सभी फ्री होते हैं, आपस में जुड़े नहीं होते हैं। Odd in posterior and aestivation quincuncial या फिर वाल्वेट टाइप के होते हैं कैथेरेंथस रोजियस में। तो थेवेटिया और कैथेरेंथस रोजियस दोनों में ही पॉलीसेपलस होता है, यानी कि सभी जो सेपल होते हैं वे फ्री होते हैं, यानी कि जो सेपल होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं होते, जैसा कि आप फ्लोरल डायग्राम में देख सकते हैं। कैथेरेंथस रोजियस में जो सेपल होते हैं उसका एस्टिवेशन वाल्वेट टाइप का होता है, यानी कि इसके जो सेपल होते हैं वो पास-पास होते हैं लेकिन एक दूसरे पर ओवरलैप नहीं करते। जबकि अगर हम बात करें थिवेटिया पेरुवियाना में, आप देखेंगे कि इसमें सेपल जो होते हैं वो क्विनेंशियल एस्टिवेशन के फॉर्म में पाए जाते हैं। तो क्विनेंशियल एस्टिवेशन में होता क्या है, इसमें जो दो सेपल होते हैं वो बाहर की ओर होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और जो दो सेपल होते हैं वो अंदर की ओर होते हैं, और एक जो सेपल होता है जो कि अंदर और बाहर दोनों होता है, जैसा कि यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये जो सेपल है इसका एक किनारा अंदर की ओर है और दूसरा किनारा बाहर की ओर है। इसके अलावा एक टर्म है ऑड इन पोस्टीरियर, इसका मतलब ये है कि जो पांचवा सेपल है वो मदर एक्सिस की ओर होता है। आइए चलते हैं फ्लावर के सेकंड पार्ट की ओर, जो कि है कोरोला। तो इनमें जो पेटल होते हैं वो फाइव होते हैं, गैमोपेटलस होते हैं, यानी कि सभी पेटल फ्यूज होते हैं, और जो पेटल होते हैं लास्ट वो होते हैं ऑड इन एंटीरियर। यहाँ पे पोस्टीरियर लिखा है, यहाँ पर सही कर लीजिएगा, ऑड इन एंटीरियर होता है। अगर हम बात करें कोरोला के शेप की, तो हाइपोक्रेटेरिफॉर्म कोरोला जो होता है वो मिलता है विनका में, और इसके अलावा इनफंडुलीफॉर्म या फिर फनल शेप्ड मिलता है नेरियम में, बेल शेप्ड यानी कि घंटी के आकार का मिलता है एपोसाइनम में। और वहीं बात करें हम एस्टिवेशन की, तो इनमें जो एस्टिवेशन होता है वो ट्विस्टेड और बहुत ही रेयरली वाल्वेट टाइप का होता है। तो थिवेटिया और कैथेरेंज-, कैथेरेंथस रोजियस, इन दोनों में ही जो पेटल्स होते हैं उनकी संख्या फाइव होती है, और जो सभी पेटल होते हैं वो गैमोपेटलस होते हैं, यानी कि सभी पेटल आपस में फ्यूज़ होते हैं। और जब हम फ्लोरल फार्मूला लिखते हैं तो फ्लोरल फार्मूला लिखते समय सी लिखकर फाइव लिखते हैं और फाइव को ब्रैकेट में लिखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सी फाइव और फाइव के फाइव को ब्रैकेट के अंदर। चलते हैं फ्लावर के थर्ड पार्ट यानी कि एंड्रोसियम की ओर। तो इनमें जो स्टेमन होते हैं वो फाइव होते हैं, एपीपेटलस होते हैं यानी कि पेटल से जुड़े होते हैं, पॉलीएंड्रस होते हैं यानी कि सभी जो स्टेमन है वो एक दूसरे से फ्री होते हैं, but connivent around the stigma and alternatipetalous. Anthers are sagittate, dithecous, inserted, introrse and dehiscing longitudinally.
तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि जो स्टेमन है वह पेटल से जुड़ा हुआ है, क्योंकि हमने देखा कि लिखा हुआ है एपीपेटलस। तो एपीपेटलस का मतलब कि जो स्टेमन है वह पेटल से जुड़ा हुआ है। तो जब हम फ्लोरल फार्मूला लिखते हैं तो कोरोला और जो एंड्रोसियम है इन दोनों को एक दूसरे से आर्क के द्वारा जोड़ते हैं, यानी कि रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस कंडीशन यानी कि एपीपेटलस के लिए हम ये सिंबल यूज़ करते हैं। और पॉलीएंड्रस कंडीशन का मतलब क्या हुआ कि जो स्टेमेन के एंथर और फिलामेंट है वो एक दूसरे से फ्री होते हैं। और जब हम फ्लोरल फार्मूला लिखते हैं तो पॉलीएंड्रस कंडीशन के लिए कैपिटल ए लिखते हैं, यानी कि एंड्रोसियम हो गया, और इनकी संख्या फाइव है तो फाइव लिखेंगे। और चूँकि ये पॉलीएंड्रस है यानी कि फ्री है इसलिए ब्रैकेट में इन्हें नहीं लिखेंगे। इसके बाद एक टर्म दिया हुआ है अल्टरनीपिटेलस। तो अल्टरनीपिटेलस कंडीशन में जो स्टेमन होता है वह पेटल के अल्टरनेट होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि कैलिक्स के अपोजिट होता है। वहीं हम बात करें डाइथिकस की, तो डाइथिकस का मतलब हुआ कि जो स्टेमन में एंथर लोब है उनकी संख्या दो होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एंथर का पहला लोब है और ये एंथर का दूसरा लोब है। आइए चलते हैं फ्लावर के फोर्थ पार्ट की ओर, जो कि है गाइनीशियम। तो इसका जो गाइनीशियम होता है Apocynaceae का, वो होता है बाइकार्पेलरी, यानी कि इसमें दो कार्पेल पाए जाते हैं, ओवरी सुपीरियर होता है और बहुत ही रेयरली इंफीरियर होता है, और इंफीरियर ओवरी देखने को मिलता है प्लूमेरिया में। इसके अलावा कार्पेल में पाए जाने वाले जो दोनों ओवरी हैं वह फ्री होते हैं या फिर कॉमन स्टाइल के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं, और प्रत्येक जो ओवरी होता है वो यूनिलॉकुलर होता है और इनमें जो प्लेसेंटेशन होता है वो मार्जिनल होता है। तो आइए Apocynaceae के कुछ स्पीसीज़ के हम फ्लोरल फार्मूले और फ्लोरल डायग्राम को देखते हैं। तो बात करते हैं हम यहाँ पर थिवेटिया परवियाना में। तो फ्लावर जो है ब्रैक्टिएट है, ब्रैक्टियोलेट है। तो जो ब्रैक्टियोलेट है उसे यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है और जो ब्रैकेट है उसे यहाँ पर नीचे की ओर रिप्रेजेंट किया गया है। इसके बाद फ्लावर है एक्टिनोमार्फिक, फिर हर्माफ्रोडाइट, यानी कि यहाँ पर एंड्रूसियम और गाइनीशियम दोनों देखने को मिलेंगे। वहीं बात करें हम कैलिक्स की, यानी कि सेपल की, तो सेपल है फाइव और सभी सेपल क्या हैं, फ्री हैं, तो फ्री आपस में इनको जुड़ा हुआ नहीं दिखाया गया है। पॉलीसेपलस है, तो जैसा कि मैंने पीछे बताया था कि पॉलीसेपलस कंडीशन में ये आपको एक दूसरे से फ्री दिखेंगे, ये एक दूसरे से जुड़े नहीं रहेंगे। उसके बाद है सी फाइव विथ ब्रैकेट, तो इसका मतलब है कि जो कोरोला है उसकी संख्या फाइव है और ये आपस में फ्यूज़ है, यानी कि गैमोपेटलस टाइप के हैं। उसके बाद है androecium A five without bracket, यानी कि एंड्रूसियम की संख्या फाइव है और ये आपस में जुड़े हुए नहीं हैं, यानी कि ये पॉलीएंड्रस कंडीशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि एंड्रूसियम जो है ये जुड़ा हुआ है पेटल से, यानी एपीपेटलस है, इसलिए जो एंड्रूसियम है इसको दिखाया गया है कैलिक्स से। वही हम बात करें गाइनीशियम की, तो गाइनीशियम बाइकार्पेलरी है इसलिए टू लिखा है, और आपस में फ्यूज़ है इसलिए ब्रैकेट है, और सुपीरियर है इसलिए गाइनीशियम के नीचे ब्रैकेट है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थिवेटिया के केस में फॉल्स सेप्टा बनने के कारण ये आपको टेट्रा कार्पेलरी दिखाई दे रहा होगा, यानी कि यहाँ पर आपको चार कार्पेल दिखाई दे रहे होंगे। बट होता क्या है Apocynaceae के केस में वो बाई कार्पेलरी होता है, यानी कि केवल दो कार्पेल ही होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर कैथेरेंथस रोजियस के केस में देख सकते हैं। यहाँ पर आपको केवल दो ही कार्पेल देखने को मिल रहे होंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि फैमिली Apocynaceae से जुड़ा हुआ था। I hope आपको सभी टॉपिक समझ में आ गया होगा। जो हमारे व्यूवर्स नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा टर्मिनोलॉजी वाला सेक्शन नहीं देखा हुआ है, तो प्लीज़ वो टर्मिनोलॉजी वाला वीडियो देख लें, तभी उनको फैमिली अच्छे से समझ में आएंगी। तो जो टर्मिनोलॉजी का प्लेलिस्ट है मैंने आज के इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप टर्मिनोलॉजी वाले वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। और टर्मिनोलॉजी वाले जो टॉपिक है उससे भी अलग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैंने वीडियो में बताया हुआ है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।